तो सबसे बड़ी जो दुख की बात है ये कि कोर्स बेचने के लिए बहुत सारे यूट्यूबर्स द्वारा आपको गुमराह किया जा रहा है। कोई बोल रहा है साठ हज़ार वैकेंसी आएगी, कोई बोल रहा है सत्तर हज़ार वैकेंसी आएगी, लेकिन आपने ट्वेल्व प्लस टू किया है, डिप्लोमा किया है, आईटीआई किया है और या बीटेक किया है, तो आपके लिए कौन सी वैकेंसी में आप एलिजिबल हो, आप एलिजिबल हो भी कि नहीं, आपका आई साइट कैसा है, और जितनी भी वैकेंसी है आपने इलेक्ट्रिकल से है, मैकेनिकल से फिटर है, तो उस पर भी डिपेंड करता है वैकेंसी आपकी कितनी रहेगी। तो अगर आप सीरियस हैं एलपी और टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए तो आप बिल्कुल सही जगह आए हैं। अब मुझे कोई कोर्स नहीं बेचना है, ना ही मेरे चैनल पे कोई ऐड आता है। यहाँ पे ये जो वीडियो बना रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ आपको सही जानकारी पहुँचाने के लिए बना रहा हूँ, तो पूरा वीडियो देखिएगा लास्ट तक आपको। तो welcome to Puri Pathsala, मेरा नाम है सत्यपुरी। तो आज हम लोग देखते हैं आपके एलपी और टेक्नीशियन के बारे में। सबसे पहले बात करें जो बोला जा रहा है कि एक्सपेक्टेड नंबर ऑफ वैकेंसी कितनी होगी, साठ हज़ार होगी, तो ये हो भी सकता है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, क्योंकि आपको पता होगा D F C C I L के बारे में। तो D F C C I L में भी जो ट्रेन चलाने का जो काम है वो इंजन जो है वो RAILWAY के ही इन जो है ड्राइवर कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक उनकी वैकेंसी नहीं आई थी। और मैं कई ऐसे ड्राइवर को जानता हूं जो D F C C I L में भी काम कर रहे हैं, और RAILWAY लगातार ट्रेन की संख्या बढ़ा रहा है, तो वैकेंसी ज़्यादा हो सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। कब तक आएगा? तो दो हज़ार तेईस तक आने की संभावना है। दो हज़ार तेईस में भी मार्च या मार्च के बाद आ सकता है। एलिजिबिलिटी की बात करें जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ध्यान दीजिएगा योग्यता। तो यहाँ पे जो स्लाइड है ये मैंने डायरेक्ट दो हज़ार अट्ठारह वाले नोटिफिकेशन से उठाया है, और यहाँ आप देख सकते हैं कि आप अगर इलेक्ट्रिकल से हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स से हैं, मैकेनिकल से हैं या ऑटोमोबाइल से हैं या फिर प्लस टू से हैं, तो ये ट्रेड का है, यानी ट्रेड में आपको इन सारे कोर्स में से आप कुछ भी ले सकते हैं। टू में होगा पेपर टू, या फिर बोल लीजिए सी बी टी टू का पेपर टू में होगा। इसमें थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स ला के आपको पास करना है, लेकिन ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जब आपका नोटिफिकेशन आएगा तब भी आप जान सकते हैं। तो अभी चलते हैं मेन मुद्दे पे। देखिए ध्यान दीजिए, अगर आपने टेन प्लस टू किया है और आपका मैथ्स और फिजिक्स है, बायोलॉजी अगर आपने फिजिक्स या मैथ की जगह लिया है तो आप अप्लाई नहीं कर पाइएगा। मैथ और फिजिक्स होना जरूरी है। उसके बाद देखिए आप किस पे अप्लाई कर सकते हैं, आप एएलपी के लिए अप्लाई नहीं कर पाइएगा, आप सिर्फ और सिर्फ जो है टेक्नीशियन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और वो भी तो सिग्नल एंड टेलीकॉम पोस्ट के लिए। और इसकी वैकेंसी बहुत ही कम होती है, बहुत कम पोस्ट होती है और बहुत ज़्यादा कटअप जाता है। कितना कटअप जाता है तो पिछले बार देखा गया था कि पचासी से लेकर बानवे तक कलकत्ता बोर्ड का कटअप गया था, बानवे, और ये अनरिजर्व का मैं बता रहा हूँ, और ये नॉर्मलाइज्ड कटअप था। अच्छा, ट्रेड आप क्या लीजिएगा, प्लस टू वाले हैं तो आप फिजिक्स का जो है वो प्रश्न पूछा जाता है आपका ट्रेड में, और आपका जो आईटीआई या फिर आप बोल सकते हैं कि सीबीएसई और एनसीईआरटी का इलेवन और प्लस टू में जो क्वेश्चन आया है वही आपका ट्रेड में लगभग रिपीट होता है, वहीं से क्वेश्चन उठाए जाते हैं। तो ये आपका पूछा जाता है, इसके बारे में मैं डिटेल डिस्कशन करूंगा बाद में। और एक इंजीनियरिंग ड्राइंग भी आपको करना पड़ता है, उसके बारे में भी बताऊंगा। क्या आपको कोर्स की ज़रूरत है? तो मेरे हिसाब से नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि अभी आपको जो दिखाऊंगा मैं कि इसमें क्या-क्या पूछा जाएगा तो आपको समझ में आएगा किससे को पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, फ्री क्लास कहाँ से मिल जाएगा, कौन से बुक से पढ़ना है, आपको सब पता चल जाएगा, ठीक है। और इसमें जो है पेपर वन, सीबीटी टू का पेपर वन जो है सीबीटी टू का पेपर वन से आपका मेरिट बनता है इसमें भी। अगले पॉइंट की बात करें तो अगर आपने आईटीआई किया है मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल से, अगर आप सिविल से हैं, याद रखिएगा सिविल से हैं, तो अभी तक जो है यानी पिछले वर्ष जो हुआ था तो सिविल वालों के लिए कोई भी पोस्ट नहीं था। अब इस साल देने के चांसेस, मैं ऐसा झूठा दिलासा नहीं देना चाहूँगा, चांसेस तो नहीं है। तो अगर आप सिविल के से हैं तो आपके लिए नहीं है। और मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल और भी बहुत सारा पोस्ट है, ऑटोमोबाइल वगैरह है, तो उसके लिए है, तो आप सब सारे पोस्ट पे एलिजिबल हैं मैकेनिकल आईटीआई वाले, ठीक है। और सारे पोस्ट यानी कि एएलपी और टेक्नीशियन दोनों पे आप एलिजिबल हैं। और इसका जो है कट ऑफ कम जाता है, आईटीआई वालों का कट ऑफ पिछले बार भी देखा गया था बहुत कम हुआ था। और ऐसा हुआ था ना कि सीबीटी वन में लड़के जो है पास ही नहीं कर पाए थे, तो कट ऑफ को कम कर दिया गया था, सोचिए पास करवाने के लिए। और एएलपी वाले तो बीटेक और डिप्लोमा होल्डर रहते हैं तो वो ठीक ठाक पास कर गए थे, लेकिन इनके लिए कट ऑफ को कम किया गया था। और ऐसा देखा गया था कि जो सीबीटी टू जो हुआ था तो उसमें जो ट्रेड का पेपर था उसमें भी अच्छे खासे फेल हुए थे, हालांकि थर्टी फाइव परसेंट लाना है लेकिन उसमें भी फेल हो गया था बहुत सारे कैंडिडेट, तो उसके लिए भी कट ऑफ कम किया गया था। तो ये होता है। और टेक्नीशियन का पोस्ट का बहुत कम कट ऑफ जाता है, तो अगर आपने टेक्नीशियन की डिग्री यानी आईटीआई की डिग्री करके रखी है तो आपको सबसे ज़्यादा फायदा होने वाला है। आगे बात करते हैं थर्ड कैटेगरी की, यानी कि बीटेक और डिप्लोमा होल्डर के लिए जो मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल से हैं, सिविल वालों का यहाँ पे कोई चांस नहीं है, ठीक है। तो आप जो है एएलपी के लिए एलिजिबल हैं। ओनली एएलपी क्यों लिखा है? क्योंकि आप जो है टेक्नीशियन का पोस्ट नहीं भर सकते हैं। तो कोई बोलेगा कि जी हाँ भर सकते हैं, तो हाँ भर सकते हैं। टेक्नीशियन में जो है आप सिग्नल एंड टेलीकॉम का ही पोस्ट भर सकते हैं, सारा का सारा टेक्नीशियन का पोस्ट नहीं भर सकते हैं, जिसमें कि प्लस टू वाले भी होंगे आपके साथ। तो आपने बीएससी किया है या फिर आपने एमबीए किया है, आपने कुछ भी किया है, आपका प्लस टू में अगर मैथ और साइंस है तो आप ये दोनों पोस्ट भर सकते हैं, अगर आपका आईटीआई वगैरह नहीं है तो, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आया होगा कि अगर आप एएलपी के लिए अप्लाई करेंगे आपका सीबीटी वन होगा, सीबीटी टू होगा, इसमें भी पेपर वन पेपर टू होगा। एडिशनल आपका एक चीज़ हो जाएगा, वो है साइको, जो कि सिर्फ एएलपी पोस्ट के लिए होता है साइको का एग्जाम। और अगर आप एसएनटी के लिए हैं तो आपका साइको का कोई एग्जाम नहीं होगा, यानी कि आप प्लस टू वाले हैं तो साइको का कोई एग्जाम नहीं होगा। और ऐसा भी देखा जाता है कि बीटेक या डिप्लोमा वाले जो हैं वो एसएनटी पोस्ट को भी लेते हैं, क्योंकि कट ऑफ ज़्यादा जाता है और ये अच्छा नंबर लाके इस पोस्ट पे भी जाते हैं। अब देखिए बात करते हैं सीबीटी वन की जो है, तो सीबीटी वन स्क्रीनिंग होगा। स्क्रीनिंग का क्या मतलब है कि ये क्वालिफाइंग होगा और इससे आपका कोई मेरिट नहीं बनेगा। ये बस समझ लीजिए एक फिल्टर की तरह है, मतलब आपको छटनी की जाएगी। बहुत सारे कैंडिडेट अप्लाई करते हैं तो उनको हटाने के लिए ये स्क्रीनिंग लिया जाएगा। मैथ बीस नंबर का रहेगा, रीजनिंग बीस नंबर का, जीके पच्चीस और करंट अफेयर दस नंबर का, टोटल पचहत्तर नंबर रहेगा, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग रहेगा और साठ मिनट का एग्जाम होगा। तो इसको आपको तो पास करना ही होगा ताकि आप जो है पेपर टू के लिए एलिजिबल हो सकें। अब बात करते हैं सीबीटी पेपर टू कहने का मतलब है सीबीटी टू, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। सीबीटी टू में दो पेपर होता है, सीबीटी वन में एक ही पेपर होता है। अब देखिए आ जाते हैं सीबीटी टू के ऊपर। तो सीबीटी टू में जैसे मैंने बताया दो पेपर होगा, पेपर वन और पेपर टू। कलर बदल लेता हूँ। तो ये नब्बे मिनट का जो है आपका पेपर वन होगा और पेपर टू होगा साठ मिनट का। और पेपर वन की बात करें तो पच्चीस का मैथ, रीजनिंग पच्चीस का, करंट अफेयर दस का और साइंस और इंजीनियरिंग, इंजीनियरिंग मतलब इंजीनियरिंग ड्राइंग, ठीक है, साइंस और इंजीनियरिंग ड्राइंग जो होगा वो 40 नंबर का होगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सारा तो सब कोई मैनेज कर लेता है, मैथ रीजनिंग करंट अफेयर, लेकिन इंजीनियरिंग ड्राइंग में जो है लड़के फंस जाते हैं। और ये 40 नंबर देख रहे हैं आप, तो ये आपका मेरिट बनाने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। इसमें क्या पूछा जाता है अभी आपको बताऊंगा। पेपर टू एक बार देख लें तो पेपर टू पचहत्तर नंबर का होगा और ये साठ मिनट का होता है और ये भी क्वालिफाइंग है। और पैंतीस परसेंट आपको लाना है, अगर पचहत्तर का पैंतीस परसेंट निकालें तो ये छब्बीस नंबर लाना है। लेकिन मज़े की बात यह है कि छब्बीस नंबर भी नहीं ला पाते हैं। कारण ये होता है कि आईटीआई की डिग्री, बहुत कोई डिग्री ले लेते हैं, कॉलेज उतना ज़्यादा जाते नहीं हैं, तो उनको बहुत ज़्यादा ट्रेड का नॉलेज नहीं रहता, यहाँ वो फंसते हैं। तो सबसे ज़्यादा लोग इसी में फंसते हैं और इसमें आपको ध्यान देने की ज़रूरत है अगर आप आईटीआई होल्डर हैं तो। तो इसका जो है नोट्स या फिर इसका क्लास जो है यूट्यूब पे बहुत जगह फ्री चल रहा है और मैं एक और वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको बता दूंगा कि आपको कौन-कौन सा बुक लेना है इसको पढ़ने के लिए। अगर आप मैकेनिकल वाले हैं या फिर इलेक्ट्रिकल वाले हैं तो एक कुछ कुछ बुक मैं बता दूंगा, वो अगर आप ठीक से पढ़ लेते हैं तो आप आराम से पास कर दीजिएगा। और मैं भी कोशिश करूंगा कि मैं इस पर एक वीडियो बनाऊं, क्योंकि मैंने भी ये पास किया है, मेरा इलेक्ट्रिकल था तो मैंने इलेक्ट्रिकल से ये पास किया है। और मेरे साथ जितने भी स्टूडेंट थे, मैं ऑफलाइन में भी अगर पढ़ा रहा था तो वहाँ पे भी जितने स्टूडेंट थे वो सारे के सारे पास किए थे ट्रेड में। और बहुत अभी सेवाएं दे रहे हैं, कोई टेक्नीशियन में है, कोई एएलपी में है, अलग-अलग जगह पे जॉब कर रहा है। तो ये आप उतना हेडेक मत लीजिए, आपको बस तरीका पता होना चाहिए। देखिए पढ़ते सभी हैं, ठीक है, दौड़ते भी सभी हैं, या फिर आप बोलिएगा हर चीज़ में सभी को जाता है, लेकिन कुछ ही लोग सफल हो पाते हैं, मेहनत सभी करते हैं, क्योंकि उसका तरीका नहीं पता होता है। तो तरीका क्या है ये मैं आपको बताऊंगा। और पेपर वन के बारे में अगर आपको बताऊं तो ये साइंस और जो इंजीनियरिंग ड्राइंग है, तो साइंस को अलग रखता हूँ, इंजीनियरिंग ड्राइंग की बात करूँ या फिर इंजीनियरिंग की बात करूँ, तो ये जो इंजीनियरिंग है इसमें क्या पूछा जाता है, तो इसमें सबसे ज़्यादा जो फायदा होता है वो प्लस टू वालों को होता है। प्लस टू वालों को क्या मतलब जो या तो अभी प्लस टू पास करके आए हैं या फिर उन्होंने ट्रेड प्लस टू चुन लिया है, ठीक है। क्या होता है कि इसमें जो है पिछले साल क्या देखा गया था कि इंजीनियरिंग ड्राइंग से बहुत ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछा गया था, प्रश्न था लेकिन उतना ज़्यादा नहीं था। और इसमें जो है वो क्या पूछे थे, तो इसमें है वो आपका C B S E, C B S E या फिर एन सी ई आर टी का बोल लीजिए, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो आया था प्लस टू में, या फिर ट्वेल्व का बोल लीजिए, या फिर आप बोल लीजिए इलेवन का जो था, वही सारा प्रश्न जो था रिपीटेड था, वही सारा प्रश्न जो था वो था सीबीएसई वाला और एनसीईआरटी वाला का जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, थ्योरम होते हैं बहुत सारे, बहुत सारे को प्रूव करना रहता तो वो सब भी था, मतलब अच्छा टफ बन गया था ये, ये निकालना, और इसी पे मेरिट बना था। और पिछले बार बात करें तो प्लस टू वाला का 92 तक चल गया था कलकत्ता बोर्ड का। तो ये आपका वाइटल है, इस पर आपको ध्यान देना है, ठीक है। तो अभी से अगर आप प्लस टू में हैं तो आप जो है, या तो आप प्लस टू में हैं, और अगर नहीं है तो मैं आपको अभी से बता दे रहा हूँ कि आप जो है सीबीएसई का जो क्वेश्चन पेपर है प्लस टू का, उसमें आप देख लीजिए कि फिजिक्स में क्या पूछा गया है, वही आपका पूछा जाएगा। मतलब वो सारे क्वेश्चन आप अच्छे से कर लीजिए प्लस टू वाले का, या फिर एनसीईआरटी बुक आप जो भी बोल दीजिए सीबीएसई से, तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा, वही आपका मेरिट बनाएगा। मैथ्स रीजनिंग तो है ही, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग रहेगा, ये भी याद रखिएगा। अब पेपर टू आपको कोशिश करके हर हालत में पास होना है, ठीक है। तो ये थी जानकारी। और फेल परसेंटेज बहुत हाई होता है इसमें, पेपर टू में बहुत ज़्यादा लोग फेल कर जाते हैं, लेकिन मेरिट बनाने के लिए पेपर वन ज़रूरी है, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो आज का वीडियो यही था। आप यहाँ तक आए तो बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर नए हैं तो subscribe कर लीजिएगा, और अगर आपका कोई प्रश्न हो तो मुझसे ज़रूर पूछिएगा, मैं सभी प्रश्नों का उत्तर देने की कोशिश करूँगा। मैं आपके साथ हर वक्त हूँ, हर समय हूँ, और आपको फालतू के कोर्स के चक्कर में नहीं पड़ना है। कोई अगर बता रहा है तो अभी से कोर्स नहीं लेना, वैकेंसी आने दीजिए, उसके बाद देखा जाएगा कि नया वैकेंसी में क्या-क्या ऐड किया गया है, क्या कुछ कोर्सेज में बदलाव किया गया है, उसके बाद ही आप लीजिएगा। अभी से आप क्या कर सकते हैं, तो अभी से आपको मैंने बताया कि सीबीएसई वाला पढ़ सकते हैं, सीबीएसई का साइंस प्लस टू का पढ़ लीजिए। और अगर आपका ब्रांच जो है सिविल है, सिविल वाले तो खैर अलाउ नहीं, मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल जो भी है, तो उसके लिए आप अभी से मार्केट में बहुत सारे बुक हैं, तो कोई भी एक बुक लेके आप थोड़ा थोड़ा करके पढ़िए। सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम ये आता है कि समझ में नहीं आता पढ़ने वाले के, खासकर आईटीआई वालों के साथ है, क्योंकि उन्होंने कोर्स तो मतलब पढ़ाई तो कर लिया है, लेकिन बहुत ज़्यादा उनको ट्रेड का नॉलेज नहीं रहता, तो ये फंसते हैं, सही बात है। तो उसमें आप थोड़ा थोड़ा पढ़ने की कोशिश कीजिए, फिर मैं आपको सेपरेट वीडियो बता के ये बता दूंगा कि इसको पढ़ना कैसे है। चलिए, तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं, आपसे फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो, और चैनल में नए हैं तो subscribe कर लीजिएगा, हम आपकी इसी तरह हेल्प करते रहेंगे, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, जय हिंद।